Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जन्माष्टमी स्पेशल भोग प्रसाद की रेसिपी। ये मैंने लिया है धनिया, इसकी हम लड्डू बनाएंगे। ये जो खड़ी वाली धनिया होती है इसी से हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो ये मैंने दो कटोरी ली है और कुछ ड्राई फ्रूट ले लेंगे। तो ड्राई फ्रूट में आप जो भी डालना चाहें, आपके पास जो भी अवेलेबल हो उसे ले लीजिए। और ये डेसिकेटेड कोकोनट लिया है मैंने, ये हाफ कटोरी ली है। और ये कुछ मैंने ग्रेट कर लिए हैं नारियल को, जो सूखा वाला नारियल होता है उसी को मैंने ग्रेट कर लिया है। और ये एक कटोरी चीनी ली है। तो अगर आपके पास खड़ी धनिया नहीं है तो आप जो है धनिया का जो पाउडर होता है उसे भी ले सकते हैं। धनिया का पाउडर तो सभी के घर में मिल जाता है। तो चलिए हम dhaniya ke laddu बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप जो है धनिया को अच्छे से धूप दिखा सकते हैं या फिर हल्का सा दो मिनट के लिए इनको जो है ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने कढ़ाई चढ़ा दी गैस पे और कढ़ाई में हम इसको डाल के हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं, जिससे कि ये थोड़ा सा कुरकुरा सा हो जाए। और धनिया को धूप दिखा के ऐसे भी पीस सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा रोस्ट करके भी पीस सकते हैं इसको। मैंने खड़ी धनिया ली है इसलिए मैंने इसे दो कटोरी लिया है। जिस कटोरी से हम चीनी नापेंगे उसी कटोरी से मैंने खड़ी धनिया को दो कटोरी लिया है। और अगर आप पाउडर लेते हैं धनिया का तो आप उसे डेढ़ कटोरी लीजिएगा। और एक साइड में मैंने चीनी को रख दिया है इसकी चाशनी बनाने के लिए। तो एक कटोरी मैंने चीनी रखी थी और इसमें मैंने आधा कटोरी पानी डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने इलायची को कूट के डाल दिया है। तो इसको थोड़ा सा थिक होने देते हैं अभी। तो ये देखिए धनिया भी दो मिनट में अच्छे से रोस्ट हो गई है, खुशबू भी आने लगी है इसमें। तो हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे एक हम थाली में निकाल लेंगे जिससे ये अच्छे से ठंडा हो जाए। उसके बाद ही हम इसको पीसेंगे। तो ये देखिए चाशनी भी हमारी तैयार हो गई है, एकदम थिक सी हो गई है। और अगर आप इसे ऐसे टच करके और देखेंगे तो ये एकदम चिकनी चिकनी सी शहद के जैसे लगेगी, इस तरह से हमारे हाथ में महसूस होगा। तो इसका भी हम गैस बंद कर देते हैं। और ये देखिए अब धनिया ठंडा हो गया है। तो अब हम एक जार लेते हैं और इसमें हम इसको डाल के पीस लेते हैं। इसका हम अच्छे से पाउडर बना लेंगे। तो ये लीजिए हमने धनिया को पीस लिया है, ये देखिए। तो गैस पे हम फिर से कढ़ाई चढ़ाते हैं। इसमें हम चार चम्मच घी डाल देंगे, जो हम नॉर्मल घर में यूज करते हैं चम्मच। इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट लिए थे कटे वाले, इनको हम डाल के फ्राई कर लेंगे। आप जो है खड़े पहले फ्राई करके उसके बाद भी काट सकते हैं। तो ये देखिए काजू बादाम में थोड़ा सा कलर आने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेटेड नारियल और इसको भी हम साथ में फ्राई कर लेंगे। और इसको फ्राई करने के बाद सभी चीज़ों को निकाल लेते हैं।
देखिए ड्राई फ्रूट को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और ये जो हमने धनिया पीस के रखी थी इसको हम फिर से इसमें फ्राई कर लेंगे हल्का सा। ये घी में रोस्ट हो जाएगी जब, तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आ जाएगा और इसमें खुशबू भी अच्छी आएगी। जो अच्छे से रोस्ट नहीं हो पाया होगा खड़े में तो इसमें अच्छे से हो जाएगा। और इसी के साथ में हम ये डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल देंगे, ये भी इसी के साथ में रोस्ट हो जाएगा। एक से दो मिनट के लिए इसको मीडियम टू स्लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेते हैं। ये कुछ ग्रेट करके डालें या फिर डेसिकेटेड कोकोनट डाल दें, एक में भी कोई डाल सकते हैं। मैंने जो है ग्रेट करके इसलिए डाला है क्योंकि वो देखने में अच्छा लगेगा। तो ये देखिए धनिया हमारा रोस्ट हो गया। गैस को ऑफ करते हैं और इसी भी हम जो है उसी बाउल में निकाल लेते हैं। इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और अगर आपको पंजीरी बनानी है धनिया की तो बस इसमें आप बूरा या फिर पिसी चीनी डाल दीजिए, बस इसकी पंजीरी बन जाएगी। और हमको लड्डू बनाना है तो लड्डू बनाने के लिए अब हम इसमें जो हमने चाशनी बना के तैयार करके रखी है, बस देखिए चिपचिपी सी है एकदम, ये शहद जैसी। तो इसको हम डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा और मिक्स करते जाएंगे। जितनी भी हम इसमें ज़रूरत होगी चाशनी की उतनी ही हम डालेंगे, ज़्यादा नहीं इसमें ऐड करेंगे। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा डाल के और मिक्स करके देख लीजिए। बस इसमें अब इतनी चाशनी लगेगी। और बहुत ज़्यादा अगर आपको मीठा चाहिए है तो आप चाशनी को और थिक कर लीजिए। तो ये अभी बहुत गर्म है, इसको हम रख देते हैं थोड़ी देर ठंडा होने के लिए, उसके बाद हम लड्डू बनाएंगे। ये देखिए ये ठंडा हो गया है, अब हम इसके लड्डू बना के तैयार कर लेते हैं। इसको ऐसे अच्छे से दबा दबा के आप दोनों हाथों से भी बना सकते हैं ऐसे से करके, या फिर एक हाथ से, जैसे भी आप बनाना चाहें। ये देखिए इस तरह से ये dhaniya ke laddu बनकर तैयार हैं। ये dhaniya ke laddu आप बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं। थोड़े से कड़ू लगते हैं लेकिन जो है टेस्टी भी बहुत हैं और हेल्दी भी बहुत हैं। ये जच्चा बच्चा के जब प्रेगनेंसी के टाइम लेडीज़ों के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और कृष्ण जन्माष्टमी में इसको भोग लगा के कान्हा जी को और यशोदा मैया को भी खुश कर दीजिए। तो ये लीजिए हमारे लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं भोग के लिए। और अब हम कृष्ण जी के भोग के लिए चरणामृत बनाते हैं। तो चलिए अब हम बना लेते हैं कान्हा जी के भोग प्रसाद के लिए चरणामृत। तो चरणामृत बनाने के लिए शहद लगता है और चीनी आप पीसी ले सकते हैं, घड़ी ले सकते हैं, दूध और ये दही, गंगा जल, तुलसी दल और ड्राई फ्रूट जो भी आपके पास हैं। तो मैंने मखाने लिए, इनको दो पीस में कर लिया। और ये नारियल हैं सूखे वाले, इसको आप कट करके ले सकते हैं या फिर ग्रेट करके। और काजू, बादाम, चिरौंजी। तो चलिए बना लेते हैं। तो हम एक बाउल लेंगे और इसमें हम ये हाफ कप डाल देंगे दूध। ये दूध आप कच्चा ले सकते हैं या फिर थोड़ा सा पका भी ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करके इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए चीनी मिक्स हो गई है। अब हम इसमें दही ऐड कर देंगे। तो दही को फेंट के नहीं डालना, ऐसे ही डालेंगे। इसका टेक्सचर इसमें ऐसे ही अच्छा लगता है चरणामृत में। जब ये थोड़ा थिक थिक सा ऐसे दिखता है, कर्डल सा, तो ये देखने में और खाने में भी अच्छा लगता है। और ये मैंने थोड़ा सा गंगा जल लिया है, इसे भी हम डाल देते हैं। और ये सारे ड्राई फ्रूट को भी हम डाल देंगे, इसमें मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच शहद डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो कान्हा जी के भोग प्रसाद जो भी हम बनाएंगे उसमें तुलसी दल जरूर डाला जाता है। तुलसी कान्हा जी को बहुत प्रिय होती है, तुलसी हम डाल देते हैं। तुलसी को हम तोड़ के डालेंगे, काटा नहीं जाता है तुलसी को। तो इस तरह से हम तोड़ के डाल देते हैं और इसको मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा चरणामृत बनकर तैयार हो गया है। तो ये लीजिए, हमारी जन्माष्टमी का प्रसाद बनकर तैयार हो गया है। ये dhaniya ke laddu हैं और ये चरणामृत। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा, बगल में बेल आइकन आएगा उसे ज़रूर प्रेस कीजिए अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। Thank you for watching video.